नमस्कार, Gardeningpleasures चैनल पर आपका स्वागत है। Belpatra ka paudha घर में लगाना कितना शुभ है ये तो हम सभी जानते हैं, लेकिन इसको घर में कैसे लगाएं और कैसे इसकी परवरिश करें, आज की वीडियो में हम यही बात करेंगे। आपके घर में अगर ग्राउंड में या टेरेस पर ऐसी जगह है जहां पर किसी भी समय थोड़ी सी भी देर धूप आती हो तो आप belpatra ka paudha लगा सकते हैं। अगर ज़मीन में लगाएंगे तो ये फल भी देगा, लेकिन पॉट में है तो भी ये पत्तियां तो देता ही रहेगा। इसे लगाने का सबसे अच्छा तरीका है एक पूरी तरह से पका हुआ बेल का फल, जिसे बेलुआ भी कहते हैं, वो ले लें। अब इसके बीजों को निकालकर सीधा मिट्टी में दबा देंगे। बीजों को सुखाने की भी कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी। कंपोस्ट, सैंड, कोकोपीट और मिट्टी, चारों चीज़ों को बराबर मात्रा में मिलाकर मिट्टी तैयार करेंगे। इस तरह से अब इसके ऊपर थोड़ी-थोड़ी मिट्टी डाल देंगे। ऐसे मिट्टी में लगाने से अंकुरण जल्दी होगा। बीज बोने के बाद पानी दे दें अच्छे से और मिट्टी में नमी बराबर बना के रखना है। अब इसे छायादार जगह में रख देंगे जहाँ पर ब्राइट लाइट आती हो। छः सात दिन बाद ही आपको छोटे-छोटे से अंकुर निकलते हुए दिखने लगेंगे। पंद्रह दिन बाद जितने बीज आपने डाले थे उतने ही पौध तैयार हो जाएंगे, क्योंकि इसका जनरेशन काफ़ी अच्छा होता है। और एक महीने बाद जब ये पौध छः इंच की हो जाए तब आप इसे रिपोर्ट कर सकते हैं। अब एक पॉट में इतने सारे पौध तैयार हो गए हैं। रिपोर्टिंग करना ज़रूरी है, क्योंकि एक पॉट में कई सारे पौधे लगे रहेंगे तो इनकी ग्रोथ अच्छी नहीं होगी। गमला इसके लिए गहरा और बड़ा होना चाहिए, क्योंकि इसकी जड़ें बहुत गहराई तक जाती हैं। इसका आप एक छोटा सा भी पौध देखेंगे तो पौध की आधी हाइट तक इसकी जड़ें जाती हैं। और दूसरा तरीका ये भी है कि आप नर्सरी से तैयार पौध को लेकर आएं और लगा लें। इसे कैसी मिट्टी में लगाना है इसके लिए मैंने एक अभी हाल ही में वीडियो डाला था, वो आप देख सकते हैं। फर्टिलाइज़र में गोबर की खाद और वर्मी कंपोस्ट दो महीने में इसे देते रहें। belpatra के पौधे को पानी कितना दिया जाए ये एक ज़रूरी पॉइंट है। ज़्यादातर पौधों में हम मिट्टी की ऊपर की लेयर सूखने के बाद पानी देते हैं, लेकिन बेल के पौधे में हमें मिट्टी में पानी सूखने का इंतज़ार नहीं करना है। इसकी मिट्टी में हमेशा नमी रहेगी तो पत्तियां अच्छी निकलेंगी और कटी-फटी नहीं होगी। शुरू में इसमें एक-एक पत्ती ही निकलती है, तो हर पंद्रह से बीस दिन बाद आपको इसमें पिंचिंग करते रहना है। चार पांच बार इसी तरह इसकी हल्की हल्की सी कटिंग करते रहेंगे, फिर इसमें तीन पत्तियां आने शुरू हो जाएंगी। बीज से लगाने पर शुरू में एक महीने तो इसकी ग्रोथ अच्छी रहती है, पर इसके बाद पाँच छः महीने तक ग्रोथ धीमी हो जाती है, तो थोड़ा आपको पेशेंस रखना होगा और इसके बाद एक स्वस्थ, शुभ और हेल्दी पौधा आपके पास होगा। मिलेंगे अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। Thank you.